जय हिंद दोस्तों, बिहार पुलिस सिपाही की परीक्षा के लिए खान सर के इस बुक से आज हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर पाँच का डिस्कशन करने वाले हैं, जिसमें साथियों हमने GK GS से टोटल 50 सिलेक्टेड क्वेश्चंस को रखा है, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। तो साथियों आप सभी पूरा टेस्ट को ध्यान से लगाइए और आज के इस 50 क्वेश्चन में आप कितने क्वेश्चन के सही सही आंसर कर पाते हैं ये आपको सेशन के लास्ट में कमेंट करके बताना है। और साथियों आज से पहले खान सर के बुक से जितने भी प्रैक्टिस सेट कराए गए हैं इसके लिए एक अलग से प्लेलिस्ट बना दिया गया है। प्लेलिस्ट का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप लोग जाकर देख सकते हैं। तो चलिए साथियों रात के आठ बज चुके हैं, फटाफट से आप सभी लाइव में जुड़ जाइए। सभी फ्रेंड्स को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने है, हम्पी का विरूपाक्ष मंदिर किसे समर्पित है? चलिए आप सभी क्वेश्चन नंबर एक के लिए आंसर बताइए, हम्पी का विरूपाक्ष मंदिर किसे समर्पित है? तो साथियों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एक के लिए आंसर क्या होगा? याद रखिएगा भगवान शिव को। ध्यान रखना है हम्पी कहाँ पर है? तो कर्नाटक में है, और हम्पी का जो विरूपाक्ष मंदिर है ये भगवान शिव को समर्पित है। अगला क्वेश्चन देखिए, स्वतंत्रता से पूर्व भारत में गरीबी की अवधारणा पर चर्चा करने वाले सर्वप्रथम व्यक्ति कौन थे? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, चलिए आप सभी आंसर बताइए। स्वतंत्रता से पूर्व भारत में गरीबी की अवधारणा पर चर्चा करने वाले सबसे पहले व्यक्ति कौन थे? तो साथियों यहाँ पर इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा? तो जो भी बच्चे लाइव चैट में ऑप्शन डी बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है दादा भाई नौरोजी, जिन्हें भारत का वृद्ध पुरुष भी कहा जाता है और इन्होंने ही सबसे पहले भारत में प्रति व्यक्ति आय का अनुमान लगाया था। आगे देखिए, महात्मा गांधी ने दक्षिण अफ्रीका में कौन सा अखबार शुरू किया था? तो देखिए साथियों महात्मा गांधी की बात करें तो इन्होंने दक्षिण अफ्रीका में कौन सा अखबार शुरू किया था? तो यहाँ पर इसका सही जवाब है इंडियन ओपिनियन। तो यहाँ पर ए ऑप्शन आपका सही जवाब है, इंडियन ओपिनियन नामक का नामक अखबार शुरू किया था महात्मा गांधी ने। महात्मा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? तो याद रखिएगा 9 जनवरी 1915 को, और इसीलिए प्रत्येक वर्ष 9 जनवरी को भारतीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है या फिर प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, किस स्थान को nursery of the Bengal army कहा जाता है?
बिल्कुल एग्जाम में छपने वाला क्वेश्चन है। चलिए आंसर बताइए, किस स्थान को nursery of the Bengal army कहा जाता है? तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चार के लिए आंसर हो जाएगा अवध को। याद रखिएगा, अवध को nursery of the Bengal army कहा जाता है। आगे देखिए, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में जीने के अधिकार से संबंधित विवरण है? चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच के लिए आंसर कीजिए। और साथियों, इस क्लास के साथ साथ आप लोग शाम साढ़े सात बजे की क्लास को जरूर देखिए। ये क्लास आपको मेरे दूसरे चैनल पर मिल जाएगा, उस चैनल का नाम है दिवाकर स्टडी आईक्यू, या फिर इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग जाकर देख सकते हैं। नाम क्या है? दिवाकर स्टडी आईक्यू। तो साथियों, भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में जीने के अधिकार से संबंधित विवरण मिलता है? तो ये आर्टिकल है इक्कीस। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारतीय संविधान की छठवीं अनुसूची द्वारा शामिल नहीं है? देखिए, संविधान का जो छठवीं अनुसूची है इसमें चार राज्यों का उल्लेख मिलता है। तो यहाँ पे बताना है इन चारों ऑप्शन में से कौन सा राज्य है जो नहीं है। तो यहाँ पर इसका सही जवाब है अरुणाचल प्रदेश नहीं है, बाकी त्रिपुरा, असम, मिजोरम ये सभी है। आगे देखिए, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा से संबंधित है? ये क्वेश्चन एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया है, अलग-अलग एग्जाम में बार-बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए आंसर बताइए, संविधान का कौन सा आर्टिकल है जो कि अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा से संबंधित है? तो ये है आर्टिकल उनतीस, यानी कि ऑप्शन ए आपका सही जवाब है, अनुच्छेद उनतीस। भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त शब्द गणतंत्र सूचित करता है। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ के लिए आंसर बताइए। प्रस्तावना की बात करें जिसे इंग्लिश में प्रियम्बल कहा जाता है, और प्रस्तावना को भारतीय संविधान सभा के सामने किसने प्रस्तुत किया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। कब किया था? तो तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। और प्रस्तावना में अभी तक केवल एक बार ही संशोधन किया गया है, कब? तो उन्नीस सौ छिहत्तर में। तो प्रस्तावना में जो प्रयुक्त शब्द गणतंत्र है ये क्या सूचित करता है? तो इसका सही जवाब है ये सूचित करता है कि देश का प्रधान निर्वाचित प्रतिनिधि है। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है।
नीति आयोग भारत सरकार का एक पॉलिसी थिंक टैंक है, इसने खाली स्थान को प्रतिस्थापित किया है। यानी कि नीति आयोग जो है ये किसके स्थान पर लाया गया है ये आपको बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का सही जवाब है भारत के योजना आयोग के स्थान पर। नीति आयोग की स्थापना 1 जनवरी 2015 को किया गया था। इसके वर्तमान में उपाध्यक्ष कौन है? सुमन बेरी है। और वर्तमान में सीईओ कौन है? तो बी वी आर सुब्रमण्यम। और इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? तो खुद प्रधानमंत्री। निम्न में से किस चुनाव में महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटें आरक्षित होती है? सही आंसर है पंचायती राज में। याद रखिएगा पंचायती राज चुनाव में महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटें जो है वो रिजर्व होती है। हब्बल का नियम किससे संबंधित है? तो साथियों हब्बल का नियम जो है ये खगोलिकी से संबंधित है। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है, खगोलिकी। इस ब्रह्मांड से दूस-, सॉरी, इस ब्रह्मांड से दूसरा प्रचुर मात्रा में सर्वाधिक तत्व कौन सा है? यानी कि ब्रह्मांड में बताना है दूसरा सबसे प्रचुर मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है। पहले स्थान पर तो हाइड्रोजन है और दूसरे स्थान पर क्या है? तो हीलियम। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है हीलियम। और वायुमंडल में सबसे अधिक पूछे कौन सी गैस है? तो नाइट्रोजन गैस है, ये लगभग 78% है वायुमंडल में। और ऑक्सीजन कितना प्रतिशत है? तो ऑक्सीजन लगभग 20.98%, यानी कि ये लगभग 21% के बराबर ऑक्सीजन है हमारे वायुमंडल में। हमारा सौरमंडल किस गैलेक्सी का एक हिस्सा है? और देखिए जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है, प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है आप सभी सेशन को साथ में लाइक करते चलिए। और ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा टेलीग्राम पर बिल्कुल फ्री में। टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप लोग जाकर ज्वाइन कर लीजिए। तो हमारा सौरमंडल जो है आकाश गंगा का एक हिस्सा है। सूर्य का प्रमुख तत्व क्या है?
तो आसान क्वेश्चन है, सूर्य जो है मुख्य रूप से दो गैसों से मिलकर बना है, एक है हाइड्रोजन, दूसरा है हीलियम, और जिसमें सबसे अधिक होता है हाइड्रोजन। तो देखिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलना है, हाइड्रोजन दिया हुआ है। किस ग्रह को पृथ्वी के जुड़वा के रूप में जाना जाता है? आसान क्वेश्चन है, चलिए इसका आंसर बता देते हैं। शुक्र ग्रह को पृथ्वी का जुड़वा कहा जाता है। शुक्र ग्रह सौरमंडल का सबसे गर्म और चमकीला ग्रह है, याद रखिएगा। और ये शुक्र ग्रह जो है पृथ्वी से सबसे नज़दीक वाला ग्रह है, जबकि सूर्य से सबसे नज़दीक पूछे तो बुध ग्रह है और ये सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है। हिमालय पर्वतमाला का वह हिस्सा जो तीस्ता और दिहांग नदी के बीच में स्थित है, खाली स्थान के रूप में जाना जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 के लिए आंसर कीजिए और आप लोग डेली रिवीजन करते रहिए। तो यहाँ पर इसका सही जवाब क्या है? तीस्ता और दिहांग नदी के बीच कौन सा हिमालय है? तो याद रखिएगा ये है असम हिमालय। भारत के पूर्वी तट एक खाली स्थान है। तो देखिए भारत का जो पूर्वी तट है याद रखना है निम्न अवसादी तट है। यहाँ पर बी ऑप्शन सही है, निम्न अवसादी तट। नेत्रिणी द्वीप कहाँ पर स्थित है? तो देखिए दोस्तों नेत्रिणी द्वीप की बात करें ये लक्षद्वीप में स्थित है। लक्षद्वीप एक केंद्रशासित प्रदेश है। यहाँ की राजधानी कहाँ पर है? कवरत्ती। लक्षद्वीप की राजधानी कवरत्ती है। लक्षद्वीप जो है टोटल 36 छोटे छोटे द्वीपों से मिलकर बना है। अंडमान और निकोबार ये भी केंद्रशासित प्रदेश है। इसकी राजधानी कहाँ पर है? पोर्ट ब्लेयर। और पोर्ट ब्लेयर ये दक्षिणी अंडमान में स्थित है। मीठी क्रांति इनमें से किसके उत्पादन से संबंधित है? तो दोस्तों मीठी क्रांति की बात करें किसके उत्पादन से संबंधित है? तो याद रखिएगा शहद के उत्पादन से संबंधित है। बुल और बियर शब्द खाली स्थान में उपयोग किए जाते हैं। तो प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन को हमने पहले भी बहुत बार बताया है, बुल और बियर शब्द जो है ये शेयर बाजार में उपयोग किया जाता है। जीएसटी को लागू करने वाला पहला देश कौन सा था?
सही जवाब है फ्रांस देश जीएसटी को लागू करने वाला पहला देश था। फ्रांस की राजधानी पेरिस है। माल एवं सेवा कर जिसको जीएसटी कहा जाता है, यानी इसके परिषद जीएसटी परिषद के पहले अध्यक्ष कौन है? तो साथियों जीएसटी परिषद के पहले अध्यक्ष बताना है, इसका सही जवाब है अरुण जेटली। जनसंख्या वृद्धि के सिद्धांत को किसने विकसित किया था? तो साथियों जनसंख्या वृद्धि के सिद्धांत को विकसित किसने किया था? तो इसका सही जवाब है जॉन माल्थस ने। मधुबनी कला क्या है? तो प्यारे साथियों मधुबनी कला की बात करें, ये बिहार में क्या है? प्रचलित एक लोक कला है। इनमें से कौन सी पुस्तक डॉक्टर अब्दुल कलाम द्वारा लिखी गई है? तो साथियों यहाँ पर 25 का सही जवाब क्या है? The life tree. याद रखिएगा द लाइफ ट्री ये पुस्तक डॉक्टर अब्दुल कलाम के द्वारा लिखा गया है। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा, इस पर स्टार मार्क कर लीजिए। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो प्यारे साथियों ये प्रत्येक वर्ष 14 दिसंबर को मनाया जाता है। कब? 14 दिसंबर को। भारतीय मूल का प्रथम नागरिक जिसे नोबेल शांति पुरस्कार प्रदान किया गया कौन है? तो साथियों भारतीय मूल का प्रथम नागरिक कौन है जिसे नोबेल शांति पुरस्कार प्रदान किया गया? सही जवाब है कैलाश सत्यार्थी। यहाँ पर रविन्द्रनाथ टैगोर नहीं होगा, रविन्द्रनाथ टैगोर को साहित्य के क्षेत्र में दिया गया, न कि शांति के क्षेत्र में। रविन्द्रनाथ टैगोर को 1913 में मिला था। मानव अधिकारों की सार्वभौम घोषणा की मसौदा समिति के अध्यक्ष या फिर अध्यक्षता अध्यक्षा कौन थे? तो यहाँ पे मसौदा समिति दूसरा है, ये प्रारूप समिति नहीं है। मानव अधिकारों की सार्वभौम घोषणा की जो मसौदा समिति है इसके अध्यक्ष कौन थे? तो याद रखिएगा इसका सही जवाब है एलेनोर रूजवेल्ट। सामान्यतः संयुक्त राष्ट्र प्रतिवर्ष किस माह में अपनी पूर्ण महासभा का आह्वान करता है?
तो साथियों इसका सही जवाब है सितंबर माह में। विश्व विरासत स्थल पशुपतिनाथ मंदिर खाली स्थान में स्थित है। तो साथियों यहाँ पर इसका सही जवाब क्या होगा? नेपाल की राजधानी काठमांडू में स्थित है। भारत ने पहली बार ओलंपिक खेलों में कब भाग लिया था? ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, इस पर भी स्टार मार्क कर लीजिए, इंपॉर्टेंट रहेगा। भारत ने पहली बार ओलंपिक खेलों में भाग कब लिया था? तो याद रखिएगा 1920 में भाग लिया था। एक शाफ्ट की आवर्तन गति को निर्धारित करने के लिए खाली स्थान का इस्तेमाल किया जाता है। तो साथियों एक शाफ्ट की आवर्तन गति को निर्धारित करने के लिए टैकोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। रेडियो द्वारा उत्पादित ध्वनि खाली स्थान से बढ़ती है। तो साथियों रेडियो द्वारा उत्पादित ध्वनि जो है आयाम के बढ़ने से बढ़ती है। इकोकार्डियोग्राम अधिक नज़दीकी से किससे संबंधित है? यहाँ पे कार्डियोग्राम नहीं है, इकोकार्डियोग्राम है, ये आपको बताना है ये किससे संबंधित है। तो याद रखिएगा डॉपलर इफेक्ट से, यानी डॉपलर प्रभाव से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत का सुचालक है? ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, यहाँ पे ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलना है। तो तांबा यानी कि कॉपर का विद्युत का सुचालक है, और सबसे अच्छा विद्युत का सुचालक पूछे तो क्या है? सिल्वर यानी कि चांदी जो है ये सबसे अच्छा विद्युत का सुचालक है। घर, उद्योगों इत्यादि में उपयोग की गई विद्युत ऊर्जा को सामान्यतः व्यक्त किया जाता है। तो घरों में जो विद्युत ऊर्जा का इस्तेमाल किया जाता है और वो व्यक्त किया जाता है किसमें? तो किलोवाट घंटा में। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, किलोवाट घंटा में। मुक्त रूप से निलंबित चुंबक किस दिशा की ओर संकेत करता है? तो प्यारे साथियों मुक्त रूप से निलंबित चुंबक जो है याद रखिएगा ये उत्तर और दक्षिण दिशा की ओर संकेत करता है। यहाँ पर बी ऑप्शन सही है। मानव शरीर के कौन से दो मुख्य अंगों में काफी मात्रा में चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है?
तो कौन सा दो मुख्य अंग है? तो यहाँ पर इसका सही जवाब है हृदय और मस्तिष्क, जिसमें काफ़ी मात्रा में चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। शब्द परमाणु को किसने खोजा था? देखिए परमाणु नहीं है, यहाँ पे शब्द बोला जा रहा है। परमाणु शब्द को किसने खोजा था? तो इसका आंसर हो जाएगा डेमोक्रिटस ने, याद रखिएगा डेमोक्रिटस ने खोजा था। यहाँ पे डाल्टन नहीं होगा, या परमाणु सिद्धांत नहीं पूछा गया है, शब्द परमाणु पूछा गया है। धातु में एक मुक्त इलेक्ट्रॉन के पथ का आकार किस प्रकार का होता है? तो धातु में एक मुक्त इलेक्ट्रॉन के पथ का जो आकार होता है ये किस आकार का होता है? तो वक्राकार होता है। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है, वक्र के आकार का होता है। निषेचन, विकास, विभाजन और भिन्नता के अध्ययन को किस नाम से जाना जाता है? तो इसे भ्रूण विज्ञान कहा जाता है। साइटोप्लाज्म एक जेली जैसा द्रव होता है जो खाली स्थान में मौजूद होता है। चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो साथियों साइटोप्लाज्म एक जेली जैसा क्या है, द्रव होता है जो किसमें मौजूद होता है? तो याद रखिएगा ये केंद्रक और कोशिका झिल्ली के बीच में मौजूद होता है। त्वचा के नीचे और आंतरिक अंगों के बीच खाली स्थान उत्तक बनता है। तो प्यारे साथियों इसका सही जवाब है वसा उत्तक बनता है। किसके बीच में? त्वचा के नीचे और आंतरिक अंगों के बीच में। निम्न में से कौन सा उत्तक युग्म संवहनी बंडल का गठन करता है? तो उस उत्तक युग्म का नाम क्या है? तो याद रखिएगा जाइलम और फ्लोएम, जो कि संवहनी बंडल का गठन करता है। जीव विज्ञान में स्पंज क्या है? तो साथियों जीव विज्ञान में स्पंज क्या है? तो याद रखिएगा एक पशु है। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा होता है?
तो देखिए साथियों, ऑक्टोपस के खून का रंग जो होता है ये नीला कलर का होता है, इसे याद रखिएगा। इस तरह का क्वेश्चन भी एग्जाम में कभी-कभी पूछा जाता है। मानव शरीर की सबसे बड़ी धमनी कौन सी है? तो मानव शरीर की बताना है सबसे बड़ी धमनी कौन सी है, तो ये है महाधमनी। यहाँ पर सी ऑप्शन सही है, महाधमनी। हाल ही में कहाँ अवस्थित हैरिस पार्क का नाम बदलकर लिटिल इंडिया किया गया है? देखिए करंट का क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसे याद रखिएगा। अवसित सॉरी अवस्थित हैरिस पार्क का नाम बदलकर क्या किया गया है? लिटिल इंडिया। और ये कहाँ पर है? तो ऑस्ट्रेलिया में है। यहाँ से क्वेश्चन ऐसा भी बन सकता है कि लिटिल इंडिया पार्क कहाँ पर है, तो याद रखिएगा ऑस्ट्रेलिया में। हाल ही में सिद्धारमैया किस दक्षिणी राज्य के नए बाईसवें मुख्यमंत्री बने हैं? साथियों इसका सही जवाब है कर्नाटक। आखिरी क्वेश्चन है, हाल ही में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 के 180 देशों में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 के 180 देशों में भारत का स्थान है 161वां। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है 161वां। तो चलिए साथियों आज के लिए इतना ही। अब आप लोग कमेंट करके बता दीजिए आपने आज के इस 50 क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन के सही सही आंसर किए हैं। और सेशन पसंद आया हो तो जाने से पहले सेशन को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा।